गुड मॉर्निंग बच्चों, तो हम आज की क्लास टेक्स्ट बुक से शुरू करें बच्चों, ये हैं आपकी हिंदी की टेक्स्ट बूक, ओके ना, हिंदी की टेक्स्ट बूक, आप इसे खोल लीजिए और फिर अंदर देखें, अंदर ये सारे लेसन हैं आपको पढ़ने के ओके ना, तो आज हम पहले फॉर्स लेसन देखेंगे, फॉर्स लेसन क्या है, चित्र गतिविधी, चित्र मतलब क्या है, ये पिक्चर, ओके ना, ये पूरी पिक्चर है, ओके ना, इसमें क्या करना है आपको, चित्र का मतलब है पिक्चर, ये पिक्चर देखकर आपको एक activity करनी है, गतिविधी मतलब क्या है, activity तो क्या है activity देखे, चित्र को ध्यान से देखो, और जो बात गलत रख रही है उस पर cross लगाओ, ऐसे cross लगाना है ओके ना, तो यहाँ पर क्या बूल रहे है जो wrong है बच्चों, जो हमें नहीं करना चाहिए we should put a cross तो यहाँ देखो बच्चों, यहाँ पर आपको क्या गलत लग रहा है यह देखो, यह दोनों बच्चे क्या कर रहे है जगडा fighting, यह दोनों बच्चे क्या कर रहे है fighting, तो यह गलत है यह right है या wrong बच्चों wrong, गलत गलत है तो आप एक पेंसिल से उस पे ऐसे क्रॉस लगाईए ओके ना और अब इस स्लाइड पर देखो बच्चो यह लड़का अपने हाथ उपर करके स्लाइड हो रहा है ऐसे करते हैं खड़े होकर नहीं हमको बैट कर यह साइड वाला पकड़ कर फिल स्लाइड करना चाहिए गलत है और अब बच्चो इससे हमें चोट लग जा सकती है इसलिए यह भी गलत है रॉंग गलत है तो इस पे आप एक क्रॉस लगाईए अब देखिए बच्चो यहाँ आपको और क्या गलत है नजर आ रहा है इस आदमी को देखिए यह आदमी ने के ला या बनाना बनाना या कुछ खाकर उसका जो पील है वो जमीन पर फेक दिया लेकिन यहाँ डेस्ट बिन है तो जमीन पर हमें फेकना चाहिए बच्चो नहीं गलत है कभी भी खाना खाकर जो waste है हमें dustbin में फेकना चाहिए तो यह जो आदमी है man आदमी का मतलब क्या है बच्चो man गलत है हमें ऐसे कचरा नहीं फेकना चाहिए यह देखिए, यह लड़की, यह लड़की कुछ भी खाकर कचरा किस्में फेक रही है, डस्ट बिन में, यह सही है, यह रॉंग है, है न बत्चों, अभी, यह एक गाडन है, जाडन में यहाँ पर एक बोड लिखा है, इस बोड में क्या है, फूल तोड़ना मना है फूल तोड़ना फूल मतलब क्या है बच्चो flowers flowers तोड़ना means to pluck flowers is banned we should not pluck flowers in the garden ऐसा लिखा है यहाँ फूल तोड़ना मना है लेकिन यह लड़का देखो यह गार्डन में से फूल तोड़ रहा है है ने बच्चो यह सही है या गलत है गलत हमें किसी भी गार्डन या किसी के घर जाए या फिर कहीं हम रास्ते पर जाए रोड पर जाए कभी भी ऐसे ही फूल को नहीं तोड़ना चारिए तो यह activity आपको कैसी लगे बच्चो आप लोग easily एक pencil लेकर यह activity में जो जो wrong है गलत है उस पर ऐसे cross लगाईए करेंगे बच्चो आज हम यह activity ये तो यह हमारी first activity पूरी हो जाएगी ओके बच्चो आप अपनी textbook निकाले एक pencil लेकर इसे finish कर दिजे पूरा कर दिजे इस activity को ओके बच्चो गुडबाई लेखे बच्चो लेखे हो बच्चो लेखे हो जाएगी येल